Hello friends, welcome back to my channel Jeeta's green corner. अभी धूप हो रहा है और आसमान में देखिए काले काले बादल फिर से आ रहे हैं। तो धूप और बादल दोनों आँख में चोली खेल रहे हैं और अचानक से कभी भी बारिश हो सकती है। देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है अभी। और इससे पहले कि बारिश हो जाए मैं अपनी वीडियो शूट कर रही हूँ और पहले मैं अपनी garden की ओवरव्यू आपको दिखा रही हूँ। मेरा ये जो सेक्शन है यहाँ पे डायरेक्ट सनलाइट आ रहा है और बारिश के पानी तो ऐसे ही plants के लिए बहुत ही अच्छा होता है क्योंकि वो नाइट्रोजन रिच होता है और नाइट्रोजन plants के लिए बहुत ही ज़रूरी है उनकी ग्रोथ के लिए, अच्छे फोलिएज के लिए, फ्लावरिंग के लिए। और ये देखिए मेरा एक्सोरा का प्लांट, ये मैं हर बार दिखाती हूँ क्योंकि मुझे बहुत ही खुशी मिलती है। मैं जब भी घर के बाहर आ जाती हूँ plants को देख के ना मुझे बहुत ही मन करता है कि एक वीडियो शूट करूँ और शेयर कर लूँ, पर सबके पास तो इतना टाइम नहीं होता है कि वीडियो देखने का। तो ये देखिए मुसंडा के भी जो प्लांट है ये पिंक कलर की प्लांट है और इसमें येलो कलर की फ्लावर भी हुआ है। देखिए ये जो plants हैं इनको डायरेक्ट सनलाइट बहुत ही ज़रूरी है। और ये एडेनियम के प्लांट है, वो जैट्रोफ का प्लांट है। और ये वहाँ पे पीछे देख सकते हैं मेरा वेरीगेटेड वाला जो प्लांट है, ये देखिए फास्ट लव है, बोगेनविलिया है सॉरी। तो ये एक्सोरा का भी प्लांट है। तो आप अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं then subscribe to my channel. मैं बहुत सारी इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आपके साथ शेयर करूंगी क्योंकि मैं जो वीडियो आपके साथ शेयर कर रही हूँ ये मेरे खुद की एक्सपीरियंस से, एक्सपेरिमेंट से, कंटिन्यूसली बहुत सालों की इन plants के साथ। और ये देखिए मोसंडा के जो प्लांट है थोड़ा यूनिक वैरायटी का है। ये जो रेड कलर की है मतलब अनयूजुअल है, आपको मतलब बहुत रेयर ही मिलता है। पिंक कलर तो लाइट पिंक कलर की वो तो यूजुअली मिल जाता है कहीं कहीं पे, पर ये रेड कलर बहुत ही यूनिक वैरायटीज़ है। तो ये देखिए मेरा अरारोट का प्लांट। तो मैं आज जो वीडियो आपके साथ शेयर कर रही हूँ वो है aglonaema के बारे में, उसकी खास देखभाल के बारे में, क्योंकि अभी आपके aglonaema बिल्कुल भी नहीं मरेंगे। आप अगर बिगनर हैं और आपको इतना आइडियाज़ नहीं है aglonaema के बारे में, पर आप चाहते हैं कि aglonaema को अपने garden में ऐड करें, तो मेरी वीडियो आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होगी और आप एंड तक ज़रूर देखिए। और ये देखिए मेरा ये डिफेनबेकिया का भी कुछ एक वैरायटी है, ये मेरा मॉन्स्टेरा का भी प्लांट है, इसका वीडियो भी मैं आपके साथ शेयर की थी, इसका रिपोर्टिंग। ये देखिए ये यूनिक वैरायटी है, आ, मतलब कहीं पे अब आप मत, मैं तो कभी नहीं देखी थी और कभी वीडियो भी किसी का वहाँ मैं नहीं देखी हूँ डिफेनबेकिया की ये वाले वेराइटीज़ के plants. और ये देखिए मेरे aglonaema की कलेक्शन में जितने बाहर घर के बाहर आ जाती हूँ ना plants को देखती हूँ, मन करता है कि बहुत सारी वीडियोस बना लूँ और सब आपके साथ शेयर कर लूँ। ये मेरी खुद की एक्सपेरिमेंट से ये जितने भी सारे हैं ना, कुछ मतलब मैं नर्सरी से लाई थी और कुछ का मैं खुद कटिंग से प्रोपागेट की हूँ। ये बिल्कुल ये जितने सारे हैं एक साथ में लगाई हूँ, सारे के सारे aglonaema की वेराइटीज़ है।
तो हम लोग कभी-कभी सोचते हैं या तो कभी-कभी एक एक वीडियो देख लेते हैं कि ये करना है, वो करना है, मतलब बहुत सारी बातें हम लोग सुनते हैं तो मन में डर लगता है कि चलो ये होगा नहीं हमसे, aglonaema का केयर और प्रोपागेशन नहीं हो पाएगा, प्रॉपर केयर नहीं हो पाएगा, या तो aglonaema हमसे ग्रो नहीं होगा। पर नहीं, बिल्कुल भी नहीं, ये बहुत ही इजी है, पर आपको बस कुछ बातों की ध्यान रखनी है। ये देखिए मेरा aglonaema का ये जो रेड कलर का वैरायटी है, इसमें न्यू ग्रोथ भी आया है और आपको इसको कटिंग से बहुत ही इजीली प्रोपागेट कर सकते हैं। जितने भी नोड एरिया है वहीं से कटिंग कर लेंगे और नीचे की जो पत्तियां होता है उसको हटा के आप मतलब जैसे वेल ड्रेन सॉइल है उसमें डाल लीजिए, या तो मतलब वाटर में डाल के इनको प्रोपागेट कर सकते हैं। ये देखिए कितना ग्रोथ इसमें आ गया है। तो थोड़ा सा इसके सपोर्ट के लिए मैं एक स्टिक दे देती हूँ, तभी जाके ये बहुत ही बढ़िया से ये ग्रो करेगा। तो पहले मैं इसके जो सॉइल मिक्सचर उसके बारे में आपके साथ बात करती हूँ। ये देखिए फॉइलेज इसके बहुत ही ब्यूटीफुल है। तो इसके जो सॉइल मिक्सचर आप बनाएंगे वेल ड्रेन होना चाहिए। वेल ड्रेन मतलब जब भी आप पानी इसमें डालें पानी फटाफट से बाहर निकल जाए, ऐसे नहीं कि आ, मतलब गमले में ऐसे ही लगे रहे। तो इसमें आप garden सॉइल लीजिए, अगर आपकी रेतीला garden मतलब सॉइल है, वेल मतलब लोमी या तो सैंड सॉइल है तो इसमें सैंड मिलाने की ज़रूरत नहीं है। पर अगर नहीं है, चिकनी मिट्टी है तो आप इसमें डाल सकते हैं सैंड, मतलब fifty percent garden soil, then ten to twenty percent आप डाल सकते हैं सैंड, रिवर सैंड इसको बोलते हैं हम लोग। और थोड़ा सा मतलब कोकोपीट तो मैं इसमें बिल्कुल भी नहीं डालती हूँ, क्योंकि बारिश में बिल्कुल मतलब प्लांट ख़राब होने की चांसेस है बहुत ज़्यादा, मतलब अगर रह जाएगा। हाँ, समर सीजन में आप कोकोपीट इसमें डाल सकते हैं। तो दूसरी जो चीज़ हम डाल लिए हैं तो लीफ मोल्ड आप इसमें डालिए, लीफ मोल्ड इसमें ऐड कर सकते हैं, बहुत ही बढ़िया खाद है। और इसमें वर्मी कंपोस्ट और थोड़ा सा परलाइट होता है वो मतलब हल्का बनाता है और पोरस बनाता है मिट्टी को। और जितने भी indoorplants हैं उनको मतलब सॉइल मिक्सचर पोरस होना बहुत ही ज़रूरी है, तभी रूट्स इसके बहुत ही बढ़िया से स्प्रेड करेंगे और जितना रूट्स नीचे से स्प्रेड करेंगे प्लांट की ग्रोथ उतना ही बढ़िया होगा। और ये देखिए मेरे गमले में ये जो जितना भी ड्राई है, दूसरी जो चीज़ है मैं बता रही हूँ, जितने भी ड्राई लीव्स है ना आप उसको हटाते जाइए, क्योंकि ड्राई लीव्स क्या करते हैं ना वो मतलब अपनी एनर्जी बहुत सो कर लेते हैं सर्वाइव करने के लिए प्लांट के, तो ड्राई लीव्स को हटाना बहुत ही ज़रूरी है। और वो देख सकते हैं वो जो प्लांट मैं अभी दिखा रही थी उसमें पाँच या छः उसमें नए ग्रोथ आ गया है। तो इसको मतलब रिपोर्टिंग करना भी बहुत ही अभी मतलब मुश्किल है, अभी तो नहीं करूँगी मैं। और ये देखिए इसको, ये जो मेरा aglonaema का ये जो वैरायटी है बहुत ही ब्यूटीफुल लगता है, इसका नियॉन कलर का है। और ये देख सकते हैं इसका भी कितने सारे ग्रोथ नीचे से आया है। और अगर आप अगर कहीं पे आपके फ्रेंड या रिलेटिव किसी के घर में आप जा रहे हैं और उनके घर में aglonaema है तो नर्सरी जाने की मतलब नर्सरी से लाने की कोई ज़रूरत नहीं है।
बस कटिंग आप ले आइए और उसी को आप इजीली घर में प्रोपागेट करके लगा सकते हैं। ये देखिए तो मैं अभी क्या कर रही हूँ, ये मेरी मिट्टी आप देख सकते हैं कितने मतलब भुरभुरी है। अभी बारिश के पानी इसमें गिरा है इसीलिए थोड़ा सा ये गिला है, पता नहीं चल रहा है। तो मैं जितने भी plants है सब में अभी थोड़ा थोड़ा वर्मी कंपोस्ट में ऐड करूँगी। ये जो प्लांट है ये इतना हेवी फीडर नहीं है, बहुत ज़्यादा मतलब फर्टिलाइजेशन की भी ज़रूरत बिल्कुल भी इनको नहीं है। बस ये देखिए वर्मी कंपोस्ट मैं हमेशा नर्सरी से ले आती हूँ क्योंकि बहुत ही अच्छा वैरायटी का वर्मी कंपोस्ट मतलब मिल जाता है नर्सरी में, एक एक पैकेट मतलब ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव रुपीज़ में हो जाता है। तो आप अपने गमले के हिसाब से इसमें वर्मी कंपोस्ट ऐड कर सकते हैं। देखिए मेरा ये गमला बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं है तो मैं एक एक स्पून जो प्लास्टिक स्पून है उसी में आ, मतलब ऐड कर रही हूँ वर्मी कंपोस्ट। देखिए तो वर्मी कंपोस्ट जो होता है वो प्लांट को बहुत सारे न्यूट्रिशन दे देते हैं और आप इसमें आ, मतलब दूसरा कोई केमिकल फर्टिलाइज़र ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। अगर सीवीड्स के ग्रैन्यूल्स है या तो सीवीड लिक्विड्स हैं तो उसको भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं, मेरे पास वो भी है। और जैसे पाँच छः दाने मैं इसमें डाल देती हूँ। अभी तो मैं मतलब नहीं दिखा रही हूँ क्योंकि बारिश आने वाली है, मुझे लग रहा है कि अभी बारिश गिरने वाली है, तो जल्दी जल्दी से मैं इसका इसमें थोड़ा सा मेरे वर्मी कंपोस्ट दे देती हूँ। देती आप भी देख सकते हैं ये जो मेरी गमला है बिल्कुल भी भर गया है इसमें और ये जो लिप के कलर से बहुत ही खूबसूरत है। और आप जब भी वर्मी कंपोस्ट कुछ भी ऐड करें ना, बिल्कुल भी मतलब रूट्स के पास, प्लांट के पास मत दीजिए, थोड़ा सा किनारे में दे दीजिए ताकि वो मतलब जब भी बारिश होगा, अभी तो मैं पानी वानी कुछ नहीं दूंगी, तो बारिश आने वाली है तो बारिश का पानी इसमें जाके और रूट्स जितने भी मतलब न्यूट्रिएंट्स ले जाएंगे। ये देखिए अभी फिर से धूप आ रहा है, मतलब बीच बीच में छाँव हो रहा है फिर धूप आ रहा है। ये देखिए अभी इन सब plants को मैं रख ली फिर ऊपर। तो अभी मुझे रिपोर्टिंग भी करना है इसको और थोड़ा सा मानसून जाने के बाद बहुत सारे plants उसमें हो गए हैं, पता नहीं अभी क्या करूँगी, कहाँ पे रखूँगी। स्पेस की भी बहुत ही कमी है मेरे पास, मतलब ये जो इंडोर प्लांट रखने के लिए। तो जितने भी सारे plants हैं अभी सबको बारी बारी थोड़ा थोड़ा सा गुड़ाई करके इनमें मैं वर्मी कंपोस्ट ऐड करती जाऊंगी। तो दूसरी जो तीसरी बात है, मैं पहली बात तो मैं बोली इसकी सैंड मिक्सचर, सॉइल मिक्सचर के बारे में। सेकंड बात है इनकी जितने भी ड्राई लीव्स है मतलब सूख गया है उनको मतलब हटाना है। नंबर थ्री में मैं अभी बता रही हूँ इनको कैसी सनलाइट चाहिए। इनको ऐसी जगह में प्लेस कीजिए जहाँ पे इनको मतलब ब्राइट एरिया में ब्राइट लाइट मिले। अगर यहाँ पे रख रहे हैं, अगर मॉर्निंग का एक दो घंटे की सनलाइट इनको मिल जाए तो बहुत ही बढ़िया से इसमें ग्रोथ आएगा। और इनकी जो लीफ के वेरिएशन होता है, जो कलर आता है ना, निखर के आता है। ये बेस्ट इंडोर प्लांट है और आप अगर घर के अंदर इनको प्लेस करना चाहते हैं तो ऐसी जगह में प्लेस करिए जहाँ पे इनको अच्छी तरह से हवा मिले, मतलब वेल एरिएटेड स्पेस हो, वेंटिलेशन अच्छे से हो और धूप इनके पास मतलब मॉर्निंग की सनलाइट अगर या तो आफ्टरनून के सनलाइट एक घंटे भी की भी मिल जाए, या तो बिल्कुल ब्राइट एरिया में इनको रखिए। डार्क एरिया में रखने से बहुत ही प्रॉब्लम होता है, ये मतलब लीफ के वेरिएशन भी इतना अच्छे से नहीं होता है। देन नेक्स्ट बात के ध्यान रखिए, इनकी जो होल है मतलब ड्रेनेज होल है गमले की, वो अच्छी तरह से मतलब खुला हुआ रहना चाहिए। जब भी मतलब वाटरिंग हो या तो बारिश हो रहा है तो अच्छी तरह से पानी वाटर वहाँ से निकल के चला जाए। अगर कभी-कभी ये मतलब बिल्कुल रह जाता है, जैसे रूट्स हो जाता है, रूट बाउंड होता है, तो ये जितना ब्लॉक हो जाता है तो पानी बिल्कुल भी नहीं बाहर निकल पाता है, तो plants की रूट गलने की बहुत ही प्रॉब्लम मतलब रहता है चांसेस। ये देखिए, ये भी जो aglonaema की वैरायटी है, इसको भी मैं प्रोपागेट की हूँ कटिंग से, मतलब उसको मैं सैंड में लगा ली थी और देखिए उसमें रूटिंग मतलब वन मंथ के विद इन हो गया। मतलब मेरे साथ मेरे पास तो अभी इलेवन ट्वेल्व वेराइटीज़ के एग्लोनिमास अभी प्रेजेंट है और भी कुछ वैरायटीज़ मतलब बिल्कुल वाइट कलर का जो स्नो वाइट वैरायटी है उसका भी मैं अभी ढूंढ रही हूँ, अगर मुझे मिल जाए मार्केट से, नर्सरी से, तो या तो ऑनलाइन भी मिल जाए। ये देखिए, ये एक दूसरी वैरायटी है, ये देख इसमें जो लीफ है बिल्कुल लंबे लंबे पतले पतले, ये भी बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। ये वाइट कलर की दूसरी भी वैरायटी है। तो aglonaema को आप बिल्कुल भी मतलब मैं जैसे बोल रही थी, और डायरेक्ट सनलाइट में अगर समर में इसको बचा के रखना है, मैं क्योंकि ये पूरे समर में बहुत ही मुश्किल से इनको बचा के रखी थी इनके लीफ की झुलसने को। और ये जो रेड aglonaema है ये बहुत ही एक्सपेंसिव होता है और इसके लीफ बहुत ही मतलब ब्यूटीफुल है फोलिएज इसकी। और ये प्लांट ना मेरे बिल्कुल भी समर में झुलस गया था, बहुत मुश्किल से मैं इसको बचा के रखी हूँ। मतलब मॉर्निंग में एट नाइन बजे से डायरेक्ट सनलाइट इनके ऊपर गिरा था और मुझे इनको कहीं पे शिफ्ट करने की जगह भी नहीं मिली, तो मैं न्यूज़पेपर इनके ऊपर डाल डाल के आफ्टरनून तक मतलब मैं रख रही थी, कंटिन्यूसली इनके ऊपर वाटरिंग कर रही थी। सो स्टे ट्यून। और ये मॉइस्चर लविंग प्लांट है, इनको ह्यूमिडिटी भी बहुत ही पसंद है और अगर आप समर में इनका भी खास खास ध्यान रखना है क्योंकि जहाँ पे भी इनको ह्यूमिडिटी मिले और सारे के सारे plants को आप क्लस्टर में रखिए, तो ये सब बात ध्यान में रखेंगे तो आपके plants बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे और सालों साल ये आपके साथ रहेंगे। तो आपको अगर मेरी वीडियो अच्छा लगे और इन्फॉर्मेटिव लगे, once again I am telling you, you can share with your friends and relatives और stay tuned to my channel. और ऐसे ही प्यार देते रहिए और आप अपने garden में भी ऐसे ही एग्लोनिमास को ग्रो कीजिए। कहीं पे भी आपको aglonaema मिले उसकी कटिंग ले आइए और आपके अगर कोई भी क्वेश्चन हो आप मुझे पूछ सकते हैं। मैं आपके लिए मतलब सवालों की जवाब देने के लिए मतलब हमेशा तैयार हूँ, क्योंकि मैं जितने भी एक्सपेरिमेंट्स मेरा एक्सपीरियंसेस है ये सब आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो मेरे एग्लोनिमास की कलेक्शन आप देखिए। So stay tune and bye.